नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Next9news में और मैं हूं आपके साथ आरती। एक बार फिर से लेकर हाजिर है आप सभी के लिए हमारा खास प्रोग्राम किस्सा कहानी में, जहां पर हम आपको बॉलीवुड से जुड़ी हुई एक ऐसी कहानी से रूबरू करवाते हैं, एक ऐसी कहानी बताते हैं जिसका किस्सा शायद ही आपने सुना हो। और ये किस्से, ये कहानियां जुड़ी होती हैं आपके फेवरेट स्टार्स की फिल्म के साथ। जी हाँ, और आज इसी तरह से हम आपसे अपने किस्से और कहानी के इस खास कार्यक्रम में बात करेंगे salman khan और kajol को लेकर। जी, भला दबंग खान को कौन नहीं जानता। बॉलीवुड इंडस्ट्री में salman khan ने अपनी एक अलग ही जगह बनाई है। देश की युवा salman khan को देखकर काफी ज्यादा प्रेरित होती है। वहीं salman khan जो कि अक्सर ही अपनी चीजों को लेकर विवाद में खड़े हो जाते हैं, फिर चाहे उनका बीइंग ह्यूमन हो या फिर दूसरों की मदद करना हो, ये तो आप सभी भली भांति जानते हैं कि salman khan दूसरों की मदद करने के लिए कितना ज्यादा तत्पर रहते हैं। उन्हें जब भी किसी की मदद करने का मौका मिलता है तो वो उसकी मदद जरूर करते हैं। वहीं बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी salman khan कई ऐसे चेहरों को लेकर आए हैं जो आज बॉलीवुड में अपना नाम कमा रहे हैं। इसमें से उदाहरण है एक है कैटरीना कैफ। जी हाँ, कैटरीना कैफ को salman khan द्वारा ही लॉन्च किया गया था और साथ ही जब अपनी डेब्यू फिल्म में सलमान के साथ सोनाक्षी नजर आई तो मानो salman khan को दबंग खान का टैग मिल गया हो। चलिए फिर किस्से कहानी में आपको उस कहानी पर ले चलते हैं जो कि जुड़ी हुई है सलमान और kajol से। जी हाँ, ये बात है सालों पहले की जब salman khan और kajol, जी हाँ, kajol के पिता यानी कि Shomu Mukherjee, जी हाँ, बता दें आपको यहाँ पर kajol के पिता जो कि एक डायरेक्टर है, आपको एक किस्सा सुनाएंगे जिसकी वजह से kajol के पिता ने फिल्में डायरेक्ट करना ही बंद कर दी और बॉलीवुड का रास्ता तो छोड़िए, बॉलीवुड को उन्होंने छोड़ ही दिया पूरी तरह से। दरअसल एक फिल्म थी जिसमें salman khan के साथ मनीषा कोइराला नजर आने वाली थी और इस फिल्म को जब शूटिंग पूरी हुई उसके बाद जब सब किस हर इंसान के लिए यहाँ पर स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई, जिस स्क्रीनिंग पर salman khan के साथ इस फिल्म की पूरी स्टार कास्ट पहुंची थी। यहाँ पर kajol के पिता Shomu Mukherjee भी थी। जब यहाँ पर पूरी फिल्म खत्म हो गई, salman khan जैसा कि आप सभी जानते हैं, जो चीज उन्हें बुरी लगती है वो मुंह पर बोलना पसंद करते हैं और जो चीज उन्हें अच्छी लगती है वो भी उस इंसान के मुंह पर बोलना वो पसंद करते हैं। बहुत ही ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ये तो आप सभी जानते हैं। जब इस फिल्म की स्क्रीनिंग खत्म हुई तो वहां पर salman khan को ये फिल्म बिल्कुल पसंद नहीं आई और फिर salman khan ने Shomu Mukherjee को साफ तौर पर कह दिया कि ये फिल्म तो पूरी तरीके से बकवास है, ये फिल्म पूरी तरीके से फ्लॉप हो जाएगी। हालांकि आपको बता दें, और ऐसा हुआ भी, जब ये इस फिल्म की शूटिंग पूरी हो गई उसके एक साल बाद तक ये फिल्म नहीं बिकी। जी हाँ, लेकिन उस समय बताया गया था कि salman khan इस फिल्म की ना बिकने की एक वजह है, क्योंकि उस समय salman khan की गिनती फ्लॉप एक्टर्स में होती थी, क्योंकि उसी समय salman khan की फिल्म चंद्रमुखी जागृति जो कि पूरी तरह से फ्लॉप हो गई थी और इसका एक जिम्मेदार salman khan को भी ठहराया गया। लेकिन उसके बाद salman khan की फिल्म आई हम आपके हैं कौन, जिस फिल्म ने बवाल मचा के रख दिया और वो फिल्म आज भी बहुत ज्यादा पसंद की जाती है। इस फिल्म के आने के बाद salman khan की वो फिल्म जो उन्होंने Shomu Mukherjee के साथ की थी, मनीषा कोइराला के साथ की थी, वो फिल्म बिकी तो, लेकिन Shomu Mukherjee को तब इस बात का एहसास हो गया salman khan ने जो कहा था वो सच कहा था, क्योंकि जब ये फिल्म रिलीज हो गई उसके बाद भी ये फिल्म बुरी तरह से सिनेमा घरों में फ्लॉप हो गई। जी हाँ, और ये किस्सा था फिल्म संग दिल सनम का। जी हाँ, ये kajol के पिता Shomu Mukherjee की अंतिम फिल्म थी। उसके बाद उन्होंने फिल्में डायरेक्ट करना छोड़ दिया और वो पूरी तरह से बॉलीवुड से दूर हो गए। हालांकि इस चीज का kajol और salman khan के ऊपर कोई असर नहीं पड़ा। उसके बाद भी kajol और salman khan कई फिल्मों में एक साथ नजर आए और ना केवल नजर आए बल्कि अपनी दमदार परफॉर्मेंस से अपने फैंस के दिलों में जगह भी बनाई। तो आज किस्सा कहानी में बस इतना ही। इसी तरह की और अपडेट लेकर आपके सामने हाजिर होते रहेंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत और हमारे चैनल next9news को सब्सक्राइब करना ना भूलें।